दर्जिली के राजगर इंदोर अहम्दाबाद राजमर्क पर माचलिया घात में एक स्लीपर बस खाई में गर गई हाथ से में एक महिला की मौत हुई तो वहीं कई लोग खायल हुए हैं रातरी में ही राजगर पुलस मौके पर पहुची तथा घायलों के समीब ग्राम काली देवी के एस्पताल भीजा मिली जानकारी के नुसार बीती रातरी के बाद बनारस से सूरज जा रही स्लीपर बस क्रमाग जीजे 05 BT 2244 माचलिया घात की एक संकीन पुलिया से 30 से 40 फीट नीचे खाई में गिर गई बस के खाई में गिरते ही चीख पुकारे मच गई जानकारी लगते ही राजगर पुलिस वान रागीर खाई की नीचे पहुचे तथा घायलों को निकाल लिया इस दोरान कई घायल सड़क पर ही पड़े रहे बचाव कार में 15 एंबुलिस लगी थी लेकिन बस में शमता से अधिक यात्री होने कारण एंबुलिस भी कम पड़ गई पुलिस वान रागीरों ने जैसे तैसे यात्रीयों को राधरी में ही निकाल कर पास के जाबौ जिली के ग्राम काली देविस्थत अस्पताल में पहुचाया इस दोरान देर रात तक बचाव कार चलता रहा पताय जा रहा है कि बस चालक शराप के नशे में था इस वज़ा से यह हाथसा हुआ है राजगर थारण प्रभारी लोकेश सिंग मदोरिया ने बताया कि देर रातरी में सभी घायल को निकाल कर अस्पताल पहुचाया यातरी बस बनारा से सूरज जा रही थी हाथसे में एक महिला की मौत हुई तथा 10 से 12 लोग खायल है वहीं 30 से 35 लोगों को सामान चोट आई है पूरे मामले की जाज जारी है धार सितिन वर्मा के साथ दर्शत पाढ़िदार की रिपोर्ट अबे के अंदर लोग सब जगह दारू पिये हैं दो टाइबर थे एक कंडेक्टर थी अच्छा यात्रों की चमता कितनी रेती इस बस में यात्रों की चमता सर्जी हम ने सुना है कि आपके मीडिया ओलन बाद 36 लोगों का परिमिशन अब कितने बड़े हुए तो भी ठीक है लेकिन आप लोगों को दारू पी के गारी चलाने का अधिकार किसने दिया है यह लोग दारू पी के गारी चला रहे हैं और आज आप देख रहे हैं क्या इस्तिती बन गई है हमारे जितने भी हैं सब गरीब भाई हैं और सब गरीब मजदूर भाई हैं दो दो हजार सर जी